अच्छा जी डियर स्टूडेंट्स, अभी हम लोग देखने जा रहे हैं FA-1 की Bpp Kit, सही है। और आज वाले LECTURE का जो मेन फोकस होएगा वो बेसिकली कंट्रोल अकाउंट के क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। तो ये कैप्लन से तो हम लोगों ने देख लिए थे इनको, कैप्लन किट से, Bpp Kit से हमने आ, अच्छी तरह इनको नहीं देखा। और सेकेंडली कंट्रोल अकाउंट के क्वेश्चंस के अलावा हम इसमें बैंक्स रिकंसिलिएशन के भी कुछ हम आ, कुछ चंद सवाल इसमें देख रहे होंगे, ठीक है। तो बैंक रिकंसिलिएशन और कंट्रोल अकाउंट रिकंसिलिएशन का ये LECTURE होने जा रहा है Bpp Kit की प्रैक्टिस, ठीक है, ऑफ FA-1, ठीक है जी। तो चंद क्वेश्चंस हैं इसमें। सबसे पहले बैंक रिकंसिलिएशन के सबसे पहले वो जल्दी से ख़त्म करते हैं हम लोग, फिर हम चलेंगे अपने मेन उस पर जो कि है कंट्रोल अकाउंट रिकंसिलिएशन, ठीक है। सबसे पहले बैंक का पहला हम सवाल करें 2.35, ठीक है। अब इसमें आप देखें वो क्या पूछ रहे हैं, which of the following items would be revealed when a bank reconciliation is performed, identify all the items, ठीक है। मतलब कि जब बैंक रिकंसिलिएशन परफॉर्म होएगी, बैंक रिकंसिलिएशन का क्या मतलब होता है, जब बैंक अकाउंट के बैलेंस को, बैंक स्टेटमेंट के बैलेंस को कैश बुक के बैलेंस से मिलाया जाएगा, तब कौन सी चीज़ें सामने आएंगी, ठीक है, कौन सी चीज़ें रिवील आएंगी, ठीक है जी। अब अनप्रेजेंटेड चेक्स, यहाँ पे बहुत सारी ऑप्शंस लिखी हुई हैं, ठीक है। तो इनको देखने से बेसिकली वो कह रहे हैं कि बैंक रिकंसिलिएशन करने से कौन सी चीज़ें हमारे पास आइडेंटिफाई होंगी, कौन सी चीज़ें रिवील होंगी, सही है। अब हमने जो जो चीज़ें इसमें पढ़ी हुई हैं वो पहले मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। अनप्रेजेंटेड चेक्स हैं, यस, ये तो हमने पढ़े हुए हैं, ठीक है। मिसिंग चेक्स ऐसा हमने ऐसा सच कुछ नहीं पढ़ा। स्टैंडिंग ऑर्डर, यस, ये भी हमने पढ़ा हुआ है, इन पे मैं टिक लगा देता हूँ, ठीक है। डायरेक्ट डेबिट्स, यस, ये भी हमने पढ़े हैं, सही है। इंटरेस्ट एंड चार्जेस, ये भी एक तरह से बैंक डिडक्ट कर लेता है, कैश बुक में नहीं आ रहे होते, राइट। तो हमने यहाँ पे क्या करना है, करेक्ट ऑप्शन अपनी बतानी है कि हमारे पास क्या होगा, जो हमारी बैंक रिकंसिलिएशन जो चीज़ रिवील करेगी। ओके, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हमारे पास जो फर्स्ट यहाँ पे ऑप्शंस दी हुई हैं, एक तो अनप्रेजेंटेड चेक्स हमने देखे हैं, स्टैंडिंग ऑर्डर्स, डायरेक्ट डेबिट्स, तो इसका मतलब ये तो इनके आंसर लाजमी तौर पे आएंगे। अब इंटरेस्ट एंड चार्जेस जो है ना, देखें हम बेसिकली रिकंसिलिएशन क्यों परफॉर्म करें, अगेन इसका मकसद सोचें, रिकंसिलिएशन हम लोग इसीलिए परफॉर्म करें ताकि हमारे बैंक स्टेटमेंट का बैलेंस और कैश बुक का बैलेंस जो है मुत्तफिक हो जाए, एक लेवल पे आ जाए, राइट, मुत्तहिदा हो जाए। तो इसीलिए उनको टुगेदर करने के लिए, उनको एक लेवल पे लाने के लिए हमें सब चीज़ें आइडेंटिफाई होती हैं। ऑब्वियसली अगर हम बैंक रिकंसिलिएशन नहीं करेंगे तो ये चीज़ें हमें नहीं मिलेंगी, राइट। तो इसका मतलब इसमें इंटरेस्ट एंड चार्जेस भी हमें मिलते हैं, बैंक ने डिडक्ट किए होते हैं, हम कैश बुक में कर देते हैं क्योंकि हमने कैश बुक में नहीं किए होते। Direct debit, standing order, unpresented cheques आपने बैंक रिकंसिलिएशन के LECTURE से समझे हुए हैं। मिसिंग चेक्स एक ऐसी चीज़ है जो हमने नहीं पढ़ा, ठीक है। और मिसिंग का वर्ड वैसे भी एक मतलब कि सही तरह मीनिंग नहीं देता बैंक रिकंसिलिएशन में, या तो अनप्रेजेंटेड चेक्स लफ्ज होता है या फिर अनक्रेडिटेड लॉजमेंट्स या अनक्लियर्ड चेक्स जो होता है ना वो वर्ड होता है। मिसिंग चेक्स एज सच कोई यहाँ पे वर्ड नहीं है, ठीक है। तो इसका जो सही ऑप्शन बनना चाहिए वो है 1 three four and five ठीक है? तो I think इसका ऑप्शन बी जो है यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन बनेगा one three four and five ठीक है? अब नेक्स्ट वाले पे मूव करते हैं two point three six which of the following correctly defines a bank statement bank statement इन सब ऑप्शंस में से कौन सा करेक्टली डिफाइन करेगा, ठीक है? वन बाय वन पढ़ते हैं। A statement produce to agree the balance at bank with the cash book balance for a business तो ये तो रिकंसिलिएशन है राइट ये बैंक स्टेटमेंट तो नहीं है। ये जो ऑप्शन ए में कह रहे हैं, ये तो रिकंसिलिएशन है। रिकंसिलिएशन का मतलब दोनों को एक जगह मुतफिक करना, दोनों बैलेंसेस को राइट दोनों बैलेंसेस को एक जगह लाना। तो ये बैंक स्टेटमेंट तो नहीं है। बैंक स्टेटमेंट तो सिर्फ़ बैंक वाली आइटम सिखाता है, ठीक है? बी पढ़ते हैं। One sent to customers of a bank itemizing the account balances payments and receipts for an account in a month yes ये मुझे लग रहा है, किसी हद तक मुझे लग रहा है बट सी एंड डी भी पढ़ लेते हैं ताकि कंफर्म हो जाए, ठीक है? Record showing cash balance of business ज़रूरी नहीं है राइट कैश अलग होता है, जो बैंक स्टेटमेंट होती है वो बैंक के परस्पेक्टिव से होती है, वो अलग होती है, ठीक है? An analysis of payments and receipt for a business right तो ये भी एक तरह से बी ऑप्शन का ही एक शॉर्ट फॉर्म है, लेकिन ये ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहा। तो अगर आप कहें कि आप बी और डी में से क्या चूज़ करेंगे तो मैं यहाँ पे option obviously option B choose करूँगा। ये ऑप्शन बी यहाँ पे कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, ठीक है? इसको प्रिसाइजली बता रहे हैं। ठीक है जी, सही है। अब 2.37 पे चलते हैं नेक्स्ट वाला। X Y Z has a bank statement showing an overdrawn balance of three hundred dollar अब ये पहले दो तीन सवाल जो हमने किए हैं वो तो थ्योरेटिकल थे, ये इसका पहला कैलकुलेशन वाला सवाल है, ठीक है? तो उसकी जो बैंक स्टेटमेंट है अगेन याद करें, आपको कैलकुलेशन बेस्ड सवाल करने के लिए, सारे सवाल करने के लिए ज़रूरी ये है कि आप बैंक रिकन्सिलेशन के लेक्चर पहले देख के आएँ। अगर ये आप लेक्चर देख रहे हैं, आपने बैंक रिकन्सिलेशन वाला लेक्चर नहीं देखा हुआ तो पहले आप फोल्डर में से वो देख लें, उसके बाद इस लेक्चर पर आ जाएँ, ठीक है? अब उसने ओवरड्रॉन बैलेंस बता दिया तीन सौ का। Cash book shows a balance in hand of twenty five dollars interest charge was thirty which had not been recorded in cash book ये तो हम कर लेंगे कैश बुक में, ठीक है? There were no unpresented cheques ठीक है जी? How much was the total of undeposited receipt cheques मतलब कि ये किसकी बात करें? अनक्रेडिटेड लॉजमेंट्स की बात करें यूसीएल अनक्रेडिटेड लॉजमेंट जो मैंने समझाया था ना कि ऐसी रिसीट जो हमें मिल गई होती हैं फॉर एग्जांपल कस्टमर ने हमें चेक दे दिया, वो अभी तक हमारी जेब में या वॉलेट में या कहीं दराज में पड़े, हमने बैंक में उसको प्रेजेंट नहीं किया। तो एक्चुअली चेक तो हमें मिल गया हुआ है, लेकिन हमारी मर्जी हम जब भी इसको कैश करवा लें या अपने अकाउंट में डलवा लें, ठीक है? तो हमने इसमें कोई ओपनिंग क्लोजिंग बैलेंसेस नहीं ढूँढने, जैसे टिपिकल सवाल होता है, ठीक है, ओपनिंग क्लोजिंग का। यहाँ पे हमने थोड़ा सा ट्विस्टेड सवाल है, हम लोगों ने अनक्रेडिटेड लॉजमेंट्स ढूंढनी है, सही है? अब देखें यहाँ पे हमें ओपनिंग बैलेंस किसका दिया हुआ है, यहाँ पे थ्री हंड्रेड डॉलर्स हमें बैंक स्टेटमेंट का ही दिया हुआ है, तो बहुत अच्छी बात है, बैंक ही हमने बनाना है और उसी से हमने ये मिसिंग अमाउंट यूसीएल वाली ढूंढनी है, ठीक है? तो यहाँ जल्दी से मैं अगर नोट पैड पे बैंक स्टेटमेंट बना लूँ, छोटी सी बैंक स्टेटमेंट, ठीक है जी। अब ओवर ड्रॉन बैलेंस है तीन सौ का, तो ओवर ड्रॉन बैलेंस आपको पता है कहाँ पे आता है, थ्री हंड्रेड का डेबिट साइड पे, क्योंकि बैंक वालों के लिए जो है ये एसेट होता है, राइट, और बैंक स्टेटमेंट हमेशा बैंक के परस्पेक्टिव से बनाई जाती है, हमारी तो लाइबिलिटी है, बैंक वालों का एसेट है। ओवर ड्रॉन का मतलब माइनस बैलेंस है, ठीक है। अब कैश बुक का भी इसने बैलेंस बता दिया, ठीक है, एक तरह से। Interest charge was thirty which had not been, अच्छा आपको अगर याद है, अगर, अगर आपने बैंक रिकंसिलिएशन का लेक्चर देखा हुआ है, उसमें मैंने क्लियरली बात बताई थी कि अगर इन्फॉर्मेशन मिक्स्ड दी हो, आपको समझ ना आ रही हो, या यहाँ पे जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, ये तो तीन सौ का बैंक सिर्फ ओपनिंग बैलेंस दिया हुआ है और इसके अलावा कोई चीज़ नहीं दी हुई। तो बेसिकली इस अगर हम सिर्फ बैंक स्टेटमेंट को बनाएं तो इसकी मदद से तो हम अनक्रेडिटेड लॉजमेंट नहीं ढूंढ सकते, ऑब्वियसली हमें दो तीन और भी अमाउंट्स चाहिए होंगी, राइट। तो दो तीन अमाउंट्स और दी हुई हैं, लेकिन किस चीज़ की दी हुई है, कैश बुक की यहाँ पे दी हुई है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, दोनों अकाउंट्स को इकट्ठा क्लोज करेंगे, वो वाली टेक्निक आपको याद है, ठीक है, मैंने वहाँ पे करवाई हुई है। तो दोनों अकाउंट्स को यहाँ इकट्ठा हम क्लोज करेंगे। मैं क्या करता हूँ, कैश बुक भी यहाँ पे बना लेता हूँ सिंपली, ठीक है। कैश बुक मैंने बना ली। अब कैश बुक की चीज़ें लिख लेते हैं। यहाँ पे बैलेंस इन हैंड है ना, दैट मीन्स कैश बुक हमारा एसेट होता है, तो ओपनिंग बैलेंस यहाँ क्या आ गया डेबिट साइड का पच्चीस, ठीक है, ट्वेंटी फाइव डॉलर्स। अब इंटरेस्ट चार्ज भी है थर्टी, मतलब कि बैंक चार्जेस, इंटरेस्ट चार्ज जो भी है, ठीक है, ये हमने रिकॉर्ड नहीं किया हुआ, इसने क्लियरली सवाल में बताया है, तो इंटरेस्ट चार्ज हम थर्टी का क्रेडिट कर देंगे, क्योंकि कैश बुक एसेट होता है, क्रेडिट पे डिक्रीज होती है, ठीक है जी। सारी इन्फॉर्मेशन होगी है। हमने कौन सी अमाउंट बेसिकली ढूंढनी है, अनक्रेडिटेड लॉजमेंट, ये वाली अमाउंट, तो ये मैं खाली छोड़ दूंगा, ये एज ए बैलेंसिंग फिगर हमारे पास आएगा, ठीक है। अब मैं सिंपली इन दोनों को अकाउंट्स को इकट्ठा क्लोज करता हूँ। Three hundred plus twenty five क्या होता है, तीन सौ पच्चीस, ये हैवी साइड है तो यहाँ पे भी यही आ रहा होगा तीन सौ पच्चीस। जब थ्री ट्वेंटी फाइव में से थर्टी माइनस हो जाएंगे तो हमारे पास आई थिंक टू एटी फाइव बचेगा। मैं ज़रा डबल चेक इसको कर लूँ, two ninety five, sorry two ninety five बचेगा, और यही हमारा आई थिंक बैलेंसिंग फिगर होएगा यहाँ पे, विच इज़ टू नाइन्टी फाइव। पहले देख लेते हैं ऑप्शंस में है, यस ऑप्शन सी है इसका टू नाइन्टी फाइव, यही इसका करेक्ट होएगा टू नाइन फाइव, ठीक है। तो आप देख सकते हैं हमने बैकवर्ड वर्किंग की है और इन्फॉर्मेशन के हिसाब से हम लोगों ने टी अकाउंट्स यहाँ पे बनाने होते हैं। अगेन अगर आपने लेक्चर देखा हुआ है बैंक रिकंसिलिएशन को तो आपको ईजिली चीज़ें समझ आ जाएंगी, कोई इशू नहीं होगा, सही है। अब two point three eight, the cash book of X Y Z showed a balance in hand of nine hundred, ये भी कैलकुलेशन वाला सवाल है। तो यहाँ पे किसका बैलेंस इसने शो किया है, कैश बुक का, बैंक स्टेटमेंट का नहीं, किसका, कैश बुक का, ठीक है। बैंक स्टेटमेंट, अच्छा जी बैंक स्टेटमेंट ने भी शो कर दिया balance, bank statement showed a credit balance of ग्यारह सौ, ठीक है। Cheques paid in but not yet credited to the bank statement were two fifty dollars, ठीक है। मतलब कि ये कौन से, ये अनक्रेडिटेड चेक्स हैं, उसने साफ साफ यहाँ पे बता दिया, ठीक है। अनप्रेजेंटेड चेक्स अमाउंट टू, अच्छा यहाँ पे वो पूछ रहा है कि अनप्रेजेंटेड चेक्स कितने होंगे, सही है। तो अब यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि हम दोनों अकाउंट्स बनाएं, बैंक स्टेटमेंट से भी एक तरह से हमारा काम चल सकता है, क्योंकि इंफॉर्मेशन बैंक स्टेटमेंट की ही दी हुई है, ठीक है। देखते हैं किस तरह हमारा सही ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे जी मैं बनाता हूँ बैंक स्टेटमेंट।
ठीक है जी। अब ओपनिंग बैलेंस क्या दिया हुआ है, कैश बुक का नहीं बैंक स्टेटमेंट का, क्रेडिट बैलेंस है ग्यारह सौ का, राइट, ग्यारह सौ का क्रेडिट बैलेंस है, ठीक है जी। अब अनक्रेडिटेड लॉजमेंट्स जो हैं, यूसीएल जो है वो दी हुई है टू फिफ्टी, तो ये मैं यहाँ पे लिख दूंगा, इधर आता है आपको पता है। हमने क्या ढूंढना है, अनप्रेजेंटेड चेक्स, राइट। आप देख सकते हैं the unpresented cheques amount, तो ये ये चीज़ पूछ रहे हैं, इसकी रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो I think इसी से सवाल हो जाएगा, कैश बुक बनाए बगैर ही हमारा सवाल हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को टोटल करेंगे, आएगा तेरह सौ पचास, राइट, थर्टीन फिफ्टी, और यहाँ पे भी जी ये आएगा थर्टीन फिफ्टी, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि I think yes यहाँ पे, यस I think यहाँ पे हमें कैश बुक बनानी पड़ेगी, क्योंकि हमारा जो आंसर है यहाँ पे इक्वल नहीं आ रहा। आप देखें तेरह सौ पचास तो नहीं हो सकता इतना बड़ा आंसर इसका, तो यस हमें कैश बुक भी यहाँ पे बनानी पड़ेगी, ठीक है। ये डिपेंड करता है, इसका कोई जनरल रूल नहीं है, आपको ट्रायल एंड एरर बेसिस पे देखना पड़ता है कि आपको एक अकाउंट बनाना है, दो से काम चलाना है, ठीक है। तो इसीलिए किसी मकसद से उसने कैश का भी हमारे पास बैलेंस दिया हुआ है, तो कैश बुक का भी लिख लेते हैं। चलें, बैलेंस इन हैंड है ना, तो इन हैंड जो है वो डेबिट साइड पे आता है नौ सौ का। इन बैलेंसेस को ज़रा मैं हटा दूँ क्योंकि इकट्ठा ही क्लोज होएगा, ठीक है। तो अगेन टोटल तो वही है तेरह सौ पचास और तेरह सौ पचास, ठीक है जी, सही है। अब थर्टीन फिफ्टी में से जो नौ सौ जब हम माइनस करेंगे तो हमारा जो आंसर आएगा वो I think I believe four fifty आना चाहिए। यस, यही आंसर आ रहा है, और ये हमारा बैलेंसिंग फिगर है साढ़े चार सौ का। पहले चेक कर लेते हैं, आंसर यहाँ पे है, यस साढ़े चार सौ यहाँ पे है। तो I think so option A जो है इसका फोर फिफ्टी वो यहाँ पे करेक्ट बनना चाहिए, ठीक है जी, क्लियर है सबको। अच्छा जी, two point three nine next वाला, ठीक है। Which of the following will not appear in a bank reconciliation statement. जो हम बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट बनाते हैं उसके अंदर कौन सी चीज़ें नहीं आएंगी, ठीक है। अनप्रेजेंटेड चेक्स तो आते हैं, जो भी हम बैंक स्टेटमेंट देखें, बैंक रिकंसिलिएशन का अगेन वही मकसद है, जो हम बैंक स्टेटमेंट का टी अकाउंट बनाते हैं, फिर कैश बुक का टी अकाउंट बनाते हैं। फॉर्मेट्स आप लोगों ने ऑब्वियसली समझे में, हमने बताना है कौन सा नहीं आता है यहाँ पे, ठीक है। अनप्रेजेंटेड आते हैं, अनडिपॉजिटेड रिसीट्स भी आती हैं, राइट, ए और बी आते हैं, बैंक एरर्स भी आते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया हुआ है क्लियरली कि बैंक की जो गलती होगी बैंक स्टेटमेंट में करेक्ट होगी, हमारी तरफ से जो कैश बुक में गलती होगी वो कैश बुक में ही करेक्ट होगी। तो तीन चीज़ें होगी, इसको बेसिकली एलिमिनेशन मेथड कहते हैं, आप एग्जाम में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, आपको काफ़ी फ़ायदा देगा। अगर कोई ऑप्शन समझ आपको नहीं आ रही तो आप पहले सही वाली आइडेंटिफाई करें, जो गलत बीच में होगी, या फिर गलत वाली आइडेंटिफाई करें, जो सही वाली होगी वो आपको ऑटोमेटिकली पीछे रह जाएगी, ठीक है। तो जर्नल एंट्रीज तो एक ऐसी चीज़ है जिसको डबल एंट्रीज कहते हैं, राइट। तो डबल एंट्रीज का तो बैंक रिकंसिलिएशन से कोई ताल्लुक ही नहीं है, ये तो दो ज़मीन आसमान का फ़र्क है दोनों चीज़ों में, दो अलग अलग चीज़ें, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसमें रॉन्ग है, मतलब नॉट का आंसर जो है ऑप्शन सी है।
ठीक है जी, अब जल्दी से 2.40 भी करते हैं। Which of the following are appropriate documents to send with the payment to inform that the recipient what the payment. अच्छा, ये बैंक Reconciliation से थोड़ा हट के नो इशू मैं आपको करवा देता हूँ क्योंकि सवाल तो हमने सारे ही देखने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वो कह रहे हैं कि कौन सी ऐसी डॉक्यूमेंट है जो हम पेमेंट के साथ सेंड करते हैं रिसिपिएंट को साथ में बताने के लिए कि ये पेमेंट किस चीज़ की है और किसकी तरफ से आई है, ठीक है, सही है। तो I think इसका जो, अ, रेमिटेंस एडवाइस है यही हमने अभी तक ये पढ़ा हुआ है, राइट, रेमिटेंस एडवाइस। बाकी भी देख लेते हैं, 2 3 4 ये बैंकिंग के चैप्टर से रिलेटेड है वैसे, ठीक है। तो बैंक गायरो क्रेडिट फॉर्म मुझे नहीं लगता, covering letter I don't think so, cheque requisition form, right. तो एक हम वो भी लगा सकते हैं अंदाज़ा कि, अ, अगर ऑप्शन 2 नहीं है, राइट, तो हम देख सकते हैं कि हमारे पास और कौन सी ऑप्शन है। I think इसका जो करेक्ट आंसर है वो इनमें से ऑप्शंस में से बनना चाहिए। Let's see. अच्छा जी, तो ये एक जनरल सा सवाल है, ठीक है। अब इसकी ऑप्शंस को ज़रा एक दफ़ा फिर से पढ़ते हैं। देखिए रेमिटेंस एडवाइस तो हमने ऐसा ही कुछ पढ़ा हुआ है कि पेमेंट के साथ ही भेजा जाता है, उसमें डिफाइन किया जाता है कि क्या-क्या चीज़ें हैं, अ, किन-किन चीज़ों के लिए पेमेंट की जा रही है, किसको पेमेंट जा रही है, ठीक है। लेकिन ये अगेन बैंकिंग का सवाल है तो एक बहुत जनरलाइज सवाल है, सिर्फ ये परचेज साइकिल या सेल साइकिल से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। अब बैंक गायरो क्रेडिट फॉर्म ये भी इसका होगा, ठीक है, आंसर के मुताबिक ये भी है इसका। बाय the way इसका आंसर जो है सी है, ऑप्शन सी करेक्ट है, ठीक है। बैंक गायरो क्रेडिट फॉर्म क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे जो है ऑब्वियसली हमारे यूके सिलेबस है, अगर हम पाकिस्तान की बात करें, अ, या सब कॉन्टिनेंट की बात करें, यहाँ पे हम आसान लफ्ज़ों में इसको क्या कहते हैं, डिपॉजिट स्लिप, ठीक है। आपको पता होगा ये डिपॉजिट स्लिप जैसी एक चीज़ होती है, जैसे पे ऑर्डर नहीं होता, पे ऑर्डर, डिपॉजिट चेक, इस तरह की, तो उस पर सारी चीज़ें लिखी होती हैं कि कितनी अमाउंट है, किसको हम एड्रेस कर रहे हैं, किस चीज़ के लिए अमाउंट है, ठीक है। तो ये बैंक गायरो क्रेडिट फॉर्म भी वही चीज़ होता है, ये इसका सिर्फ लंबा, अ, एक वर्ड है, आप इसको आसान तरीके से वो भी याद कर सकते हैं, या तो डिपॉजिट स्लिप आप याद कर सकते हैं या फिर पे ऑर्डर जैसे होता है ना, तो उस तरह आप याद कर सकते हैं। कवरिंग लेटर, अ, ये तो एक फाइनेंशियल अकाउंटिंग है, I don't think ये कोई चीज़ नहीं है, राइट। अ, ये थोड़ी इंग्लिश साइड पे चली जाती है। कवरिंग लेटर में बेसिकली लिखा होता है कि क्या मकसद है आपका, जैसे हम जॉब में एप्लीकेशन नहीं करते तो उस, अ, तरह का ये बेसिकली होता है। चेक रिक्विजिशन फॉर्म, यस, अ, ये भी, अ, बेसिकली, अच्छा सॉरी मैंने यहाँ पे थोड़ा सा वो कर दिया, सॉरी सॉरी, जो चेक रिक्विजिशन फॉर्म है ना वो इसका आंसर नहीं है इसके आंसर के मुताबिक, क्योंकि cheque requisition form external, uh, sorry internal होता है, ठीक है। इंटरनल का क्या मतलब कि अगर आपने सेल्स और परचेज साइकिल वाला LECTURE मैंने देखा है डे 2 वाला, उसमें मैंने बताया था कि चेक रिक्विजिशन फॉर्म होता है, जैसे हम मटेरियल रिक्वेस्ट करते हैं, मटेरियल रिक्विजिशन नोट होता है, चेक रिक्विजिशन नोट होता है। चेक रिक्विजिशन होता है कि जब सामान आ जाता है तब सप्लायर को जो पैसे हमने देने होते हैं, तब जो अकाउंट्स डिपार्टमेंट है उसको चेक रिक्विजिशन फॉर्म भेजा जाता है इन्फॉर्म करने के लिए कि काइंडली आप इनको पेमेंट कर दें, सामान हमारा, हमारा आ चुके हैं, ठीक है। स्टोर्स डिपार्टमेंट को सेंड करते हैं। तो ये जो इंटरनल चीज़ है ऑब्वियसली इस पर ये नहीं लिखा होता कि इसको पेमेंट जा रही है, ये सिर्फ अपने यूज़ के लिए होता है, ठीक है, बंदे टू बंदा ये एड्रेस हो रहा होता है, ठीक है। तो कवरिंग लेटर भी इसके अंदर आ रहा है, तो 1 2 एंड 3 इसका जो ऑप्शन सी है यहाँ पे करेक्ट है।
ठीक है। अब एज ए क्विज आप लोगों ने 2.41 वीडियो पॉज करें, यहाँ पे 2.41 क्वेश्चन खुद करें, ठीक है, और उसके बाद अपना आंसर पीछे से चेक कर लें।